ऐसा है कि नवाब मलिक जी और उनके सारे साथी डरे हुए है कि वाजे अब क्या-क्या बोलेंगे तो जितने वाजे के आका है जितने उनके मालिक है ये सारे के सारे डरे हुए है कि अब कौन सी कौन सी चीजे बहार आएगी क्योंकि जिस प्रकार से चीजे बहार आ रही है उससे ये ध्यान में आता है कि एक प्रकार का सिंडिकेट राज चल रहा था और मुंबई की या माराथ पुलीस की बदनामी हमने नहीं की जिनों ने ये सिंडिकेट राज चलाया जिनोंने 17 साल के बाद वाजे को नियम के बाहर रहते हुए प्राइम पोस्टिंग दी और जिनोंने सारी की सारी केसेस ये वाजे के पास दी और मुंबई पुलीस जिसका नाम स्कॉटलेंड याड की पुलीस से भी अच्छा था उसको बदनाम करने का काम किया अब वही सवाल पूछते अरे अपने गिरेबान में जाग कर देखें लेकिन मैं समझ सकता हूं आप दरे हुए हैं आप हमारे उपर कितना भी आरोप लगा ले हम कोई चिंता नहीं हम